यूपी के विधानसभा चुनाव से बहुजन समाज पार्टी के खाते में केवल एक सीट आई है। बलिया के रसड़ा विधानसभा से उमाशंकर सिंह एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने BSP को एकमात्र जीत दिलाई है। आपको बता दें कि उमाशंकर सिंह साल 2011 में बहुजन समाज पार्टी अध्यक्ष मायावती के संपर्क में आए। मायावती से संपर्क में आने के बाद उमाशंकर सिंह ने साल 2011 में पार्टी ज्वाइन कर ली। साल 2012 में जब विधानसभा चुनाव हुआ तो मायावती ने उमाशंकर सिंह पर भरोसा जताकर उन्हें रसड़ा से टिकट दिला दी। इसके बाद उन्होंने अपनी मेहनत के बल पर शानदार जीत हासिल की। 2017 में मोदी लहर के बावजूद उमाशंकर सिंह अपनी सीट जीतने में कामयाब रहे। आपको बता दें कि उमाशंकर सिंह की जीत का सिलसिला साल 2022 के विधानसभा चुनाव में भी जारी रहा और उन्होंने BSP की टिकट पर रसड़ा से जीत की हैट्रिक लगाई है। आपको बता दें कि उमा शंकर की हैट्रिक वाली जीत सिर्फ उनके लिए ही खास नहीं है, बल्कि राजनीति में भी एक चर्चा का विषय बनी हुई है। उनके इलाके में उनकी काफ़ी लोकप्रियता है। उमाशंकर विकास के साथ सामाजिक कार्यों को भी बढ़ावा देते हैं। बताया जाता है कि जब उमाशंकर पहली बार विधायक बने तो उन्होंने दो सौ इक्यावन गरीब लोगों का सामूहिक विवाह अपने खर्चे से किया था। इसी तरह जब वो दूसरी बार विधायक बने तो उन्होंने तीन सौ इक्यावन लोगों की सामूहिक शादी रचाई थी। बताया जाता है कि उमाशंकर की लोकप्रियता ही एक ऐसा कारण है जिसके कारण विपरीत स्थिति होने पर भी उमाशंकर की जीत हुई।